डॉक्टर बत्रास मल्टी स्पेशिलिटी होमोपैथी क्लीनिक्स अब आपके शहर कांगडा में दीपो के पर्व दिपावली को रोशनी का त्योहार माना जाता है सोलन्जिला में स्वय सहाता से जुड़ी महिलाएं इस रोशनी के पर्व पर आत्म निर्भरता की मिसाल पेश कर रही है इन महिलाओं ने दीपावली के पावन अफसर पर अपने हाथों के हुनर से घर में साथ सज्जा के सामान सईत हस्त निर्मित दीपक तैयार किये हैं जिनकी पजार में फूब मांग है यह महिलाएं मौल रोड साइत चुलन पार के बहार इन समानों की परदर्शनी लगाए हुए हैं वहर को इनके हुनर की सरहना कदा है और यह हमने दिवाली के टाइम पे हमने यह सारा डेकॉरेशन जितनी भी बनाई हैं वो सब हमारे द्वारा बनाई गी है और इसमें हमने सारा जितनी भी डिजाइनिंग है यह सब कुछ हमने की है और जो भी हम पे लोग आ रहे हैं वो इस चीज़ को बहुत पसंद कर रहे हैं यह ज़्यादा से ज़्यादा बिकरे हैं और इसमें हमें बहुत सा लाब हो रहा है इसको लोग बहुत पसंद कर रहे हैं दिवाली के उपलक्ष पे जो मैंने ये चोकलेट पनाई है ये होममेड है और इसमे कोई कैमिकल नहीं है और ये मैंने माल डोड पे चिल्डरन पार्क के बाहर लगाई है और आप आएं और लोग इसको बहुत पसंद कर रहे हैं क्योंकि इसको मैंने क्रेकल थीम पे भी बनाया है और जैसा भी कोई फ्लेवर चाहता है चॉकलेट में नट्स गारा सब डालके हेल्दी चॉकलेट बनाई है आज मैं शॉपिंग करने आई थी दिवाली की तो मैंने ये हैंडमेड दिये और ये डेकरेशन का समान खरीदा है बहुत अच्छा है लेडिज इसको पने हातों से बना रही है तो मैं चाती हूँ कि आप लोग सब खरीदें जो भी सोलन के लोग हैं और इन लेडिज को थोड़ा मोटिवेट करें तो बहुत अच्छे पोड़ाइन के तो हम ये ही चारे हैं कि सब लोग ये ही यूज करें कि इन लेडिज उने चोकलेट बनाई है खुद उसमें कोई कैमिकल नहीं है इसलिए आप लोग भी यहाँ पे शॉपिंग करें और इन जो लेडिज आत्म निरभर बनी हुई है